प्यारे बच्चों, कला की क्लास में आप सबका स्वागत है। तो बच्चों, पिछली क्लास में हम लोगों ने सीखा कि आलेखन या डिज़ाइन बनाने के लिए जो फूल बनाए जाते हैं, पत्तियाँ व कलियाँ बनाई जाती हैं, वो किस तरीके से बनानी है हमें। तो सबसे पहले हमने स्टार्टिंग की थी बच्चों कमल के फूल से। तो कमल के फूल की कलियों को किस तरीके से बनाना है, ये देखिए ये कली हैं, तो ये कली के ही रूप दिए गए हैं, किस तरीके से कमल खिलता है, तो किस तरीके से हमें बनाना है ये हम लोगों ने सीख लिया है बच्चों। और ये कमल का फूल खिलता थोड़ा सा खिला हुआ है, फिर ये ज़्यादा है। कमल के फूल के डिज़ाइन है बच्चों, कुछ लोग कमल इस तरीके से बना सकते हैं, आप इसमें से कोई सी भी डिज़ाइन बना सकते हैं, ये वाला भी बना सकते हैं, ये भी बना सकते हैं, ऐसा कमल का फूल भी बना सकते हैं। और ये छोटा छोटा सा जो है वो थोड़ा सा खिला हुआ कमल का फूल है, नीचे की पत्तियां इसकी नहीं खिली हैं अभी। और ये वाला डिज़ाइन भी, तो कोई सा भी कमल का फूल आप यूज़ कर सकते हैं। और ये कमल की पत्तियों के बारे में भी हम लोगों ने कल जाना था कि किस तरीके से हमें कमल की पत्तियां बनानी है। तो ये ऐसी जो है पत्तियां हम ड्रा कर सकते हैं बच्चों। और ये भी डिज़ाइन हम उसकी पत्तियों के साथ साथ लगा हुआ मिला सकते हैं, उसके कमल के फूल के साथ में इस डिज़ाइन को भी बना सकते हैं बच्चों। तो ये बच्चों हम लोगों ने इनको आ, कल सीख लिया था बनाना कि कैसे इनको बनाना है, कैसे ड्रा करना है, इसकी प्रैक्टिस आप लोगों को करनी थी। और आप लोगों ने उम्मीद है कि कॉपी में बना लिया होगा और इसकी प्रैक्टिस की होगी बच्चों। तो आज हम इस जो ये बने हुए फूल हैं और पत्तियां, इसमें कलर करना सीखेंगे। तो कलर के लिए बच्चों हमें कौन से कलर यूज़ करने चाहिए, तो ये देखिए बच्चों, ये एक आता है कैमल का वाटर कलर जो है ट्यूब के रूप में आता है। इसमें जो है वो बारह सेट दिए हुए हैं और ये फॉर स्टूडेंट्स लिखा हुआ है। तो ये आप ख़रीद लीजिएगा, परचेज़ कर लीजिएगा। इसी के द्वारा जो है हम लोग कलर करेंगे और ये आपको आगे भी काम आएगा, ठीक है। तो ये वा, वाटर कलर है ये जो है, ये बच्चों इसमें आप कैमल, इसके अलावा भी बच्चों और किसी ब्रांड का आता होगा, लेकिन ये जो है अच्छा होता है। तो इसमें बच्चों ये देखिए एक ये ट्यूब कलर दिए हुए हैं, ठीक है। इस तरीके से इसमें बारह सेट दिए हुए हैं और ये आपके इस तरीके से बारह ट्यूब जो है वो निकलेंगे। ये अलग अलग कलर दिए हुए हैं, तो ये सारे कलर जो है ये वाटर कलर हैं। तो और साथ ही बच्चों आपको एक वाट इन को मिलाने के लिए और इनका कलर बनाने के लिए जो है एक कलर पैलेट ख़रीदना होगा बच्चों। तो ये भी आप एक ख़रीद लीजिएगा, प्लास्टिक का आएगा, तो ये भी आपके लिए ज़रूरी है, वरना आप कलर किस में मिलाएंगे, तो ये कलर पैलेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये आप एक परचेज़ कीजिएगा, कलर मस्ट हैं तो कलर आपको परचेज़ करने ही करने हैं बच्चों। और साथ ही बच्चों अब बारी आती है बच्चों ब्रशेस की। तो कौन कौन से ब्रशेस हमें लेने चाहिए? तो अभी जो है आप ज़ीरो नंबर का एक ब्रश ले लीजिएगा, जो कि आउटलाइन करने के आपको ये काम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ज़ीरो नंबर लिखा होगा, तो ये इस आप देख के लीजिएगा। एक नंबर का ब्रश, ऐसे नंबर वाइज ब्रशेस आते हैं बच्चों। तो ज़ीरो नंबर, एक नंबर लिया है, तीन नंबर लिया है, ठीक। और एक या दो नंबर जो है वो छोटे स्थान के लिए होगा। और ये चार नंबर भी लिया है, थोड़ा सा बड़ा बड़ा जगह है तो वहाँ पे हमें पेंट करने के लिए चार नंबर का ब्रश हो गया। उसके बाद चार के बाद आठ नंबर लिया है, थोड़ा ज़्यादा जगह मोटी जगह पे कलर करने के लिए थोड़ा इसका ब्रश जो है वो मोटा होगा। और एक ये बारह नंबर का ब्रश लिया है, जो मेन जो है कि जो अगर मान लीजिए बड़ा ब्रश है तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो जो बाहर पृष्ठभूमि है, ठीक है, तो उस पर हम कलर कर सकते हैं। हल्का कलर करना है, जल्दी करना है तो उसके लिए थोड़ा मोटा ब्रश रहेगा तो जल्दी हमारा कलर भर जाएगा। तो इस तरीके से कुछ ब्रशेज़ आप खरीद लीजिएगा, जिसमें से आप ज़ीरो नंबर, एक नंबर और चार नंबर, ये तो चार के बाद फिर उसके बाद आठ या नौ जो मिल जाए वो ले सकते हैं। तो इन कुछ चार पांच ब्रशेज़ को आप ले लीजिएगा और जो कि ज़रूरी है। और एक ब्रश से काम नहीं चलने वाला है, चूँकि आप लोगों ने कला सब्जेक्ट लिया है नाइन्थ क्लास में, तो आपको ब्रशेज़, कलर और शेडिंग पेंसिल ये आपके लिए ज़रूरी है, तभी आप ये जो अच्छे से कलर कर पाएंगे बच्चों, ठीक है। तो ये आपको कलर ख़रीद लेने हैं और इन्हीं का प्रयोग करना है और एक कलर पैलेट होने चाहिए आपके पास में, और तब हम लोग कलर करना सीखेंगे। चलिए आइए देखते हैं कि इनमें हम कलर कैसे करेंगे। बच्चों अब चूंकि हमें यहाँ पर गुलाब, वो कमल का फूल है बच्चों, इसका कलर कैसा होता है, गुलाबी कलर होता है। तो गुलाबी कलर हमें करने के लिए दो कलर चाहिए, चूँकि गुलाबी कलर इसमें दिया नहीं होता है, तो वाइट कलर हमें चाहिए और यहाँ पर रेड कलर चाहिए। वाइट और रेड को जब हम मिलाएंगे तब हमारे पास जो है जो कलर बन के आएगा वो होगा गुलाबी कलर। तो इन्हीं दो कलरों का यूज़ करना है हमें इन गुलाब के, वो सॉरी गुलाब नहीं, कमल के फूलों को बनाने के लिए, गुलाबी रंग के लिए जो है हमें लाल और सफ़ेद इन दो कलरों को मिला करके बनाना होगा बच्चों। तो इसके लिए जो है ये हमें वाइट कलर लेना है और ये वाला कलर लेना है। वो उसमें ब्राउन कलर था जो मैंने दिखाया था आपको, ट्वेंटी टू नंबर वाला जो कलर है वो लेना है। वाइट एक नंबर लिखा है, ट्वेंटी टू नंबर का कलर है, वहाँ इसमें कैरमाइन लिखा हुआ है, तो ये कलर आपको यूज़ करना है बच्चों। तो ये हमने लिया है, इसमें देखिए सफ़ेद कलर, ये इसका ये कलर आया है, ये वाइट है, ठीक, ये लिया है। और ये यहाँ पे ये थोड़ा मैरून सा कलर है, तो इसको मिला करके हमें पिंक कलर बनाना है बच्चों। ये देखिए बच्चों, ये मैंने मिलाया है इसमें वाइट और इसको मिला दिया है, तो यहाँ पे पिंक सा कलर आ गया है, दिख रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। तो ये वाला पिंक वाला कलर हम लेके इसमें कलर करेंगे। कलर दिया देखना है बच्चों आपको कि बाहर ना निकले।
तो ये पिंक कलर मैंने सब में कर लिया है बच्चों इसमें, ठीक है। इसी तरीके से इन, इन सब में भी आप कर लीजिए। देखिएगा ध्यान से कि बाहर आपका जो है वो कलर ना जाए, ना फैले। तो पहले लाइट पिंक हम लोग सब में कर ले रहे हैं। इसके बाद जो है इस पर शेडिंग करेंगे, तो उसके लिए हम थोड़ा डार्क कलर के कलर यूज़ करेंगे शेडिंग करने के लिए थोड़ा सा। तो ये हम लोगों ने लाइट पिंक कलर लिया है, इसे हम लोगों ने बाहरी किनारा जो है वो बाहर ना निकले इस चीज़ का ध्यान रखते हुए कलर किया है, ठीक है। और अभी एक ये और कमल का फूल बचा हुआ है, तो इसको भी हम कलर कर ले रहे हैं बच्चों। बहुत ज़्यादा पानी यूज़ नहीं करना है वरना कलर आपका फैल जाएगा। तो बच्चों समझ में आ रहा होगा आपको कि लाइट कलर के पिंक कलर को पहले हमें सब में भर लेना है। पानी बहुत ज़्यादा मत यूज़ करिएगा, मतलब पानी अगर ज़्यादा पतला रहेगा तो फैल सकता है कलर, ठीक है। तो अपने हिसाब से ये पानी यूज़ करना है आपको। और ये जो है हमारा कलर जो है वो फिल होने वाला है।
सावधानी रखिएगा आप भी कि बाहर कलर ना निकले। ध्यान दीजिएगा, कुछ बच्चे कमल का फूल बनाते हैं और उसमें रेड सा कलर भर देते हैं, तो ऐसा नहीं करना है आपको। आपको कमल का फूल का जो कलर होता है वही करना है, ठीक है। और फिर उसके बाद थोड़ी देर रंग सूखने भी देना है, ऐसा ना हो, ठीक। ये हो गया हमारा कलर, लगभग लगभग फिल हो गया है बच्चों। अब बच्चों थोड़ा सा डार्क जो है कलर लेना है आपको, रेड का ये जो थोड़ा सा वाइट मिलाना है, मगर थोड़ा डार्क रहे, जो भी हम लोगों ने यूज़ किया था उसे थोड़ा सा डार्क रहे। और वो हमें लेकर के यहाँ पे सबसे पहले बॉर्डर पे डार्क कलर का स्ट्रोक चलाना है, ठीक है। ठीक है, ये आपको कली का ऐसे दिख रहा होगा ना, और यहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का कर सकते हैं चाहे तो, ठीक। तो ये इस तरीके से आपकी कली दिख रही है, आपको शेडिंग समझ में आ रहा होगा अलग से कि किस तरीके से किया गया है। इसी तरीके से इनमें भी करना है बच्चों। थोड़ा जो आपने कलर किया उसे थोड़ा सा डार्क लेना है, एकदम रेड कलर नहीं ले लेना है, ठीक है। उसमें वाइट मिक्स रहे, पिंक कलर ही रहे, लेकिन पिंक का थोड़ा सा डार्क कलर आपको लेना है। और जो है कॉर्नर से जो है कॉर्नर में शेडिंग करनी है, कॉर्नर में डार्क कलर का सेट देना है आपको, ठीक। उसी तरीके से इस साइड भी करिए, तो यहाँ पे आपको शेडिंग दिख रही होगी लाइट और डार्क की। आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से बच्चों किया जा किया जा रहा है। अब यही बच्चों इसमें भी करना है आपको। इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा हो गया, पानी आपको नहीं लेना है, कम से कम पानी यूज़ करना है, ताकि अगर पानी रहेगा बच्चों तो वो थोड़ा फैला फैला लगेगा। बहुत सावधानी से कीजिएगा।
तो इस तरीके से बच्चों आप लोगों को शेडिंग समझ में आ रही होगी। यहाँ थोड़ा वाटर ज़्यादा लग गया है, इसलिए थोड़ा डार्कनेस सी आ गई है। आप वाइट कलर लेके इसमें और थोड़ा शेडिंग कर सकते हैं, तो आपको इसमें शेडिंग सी दिखाई देगी। ये देखिए, ठीक है। तो आपको कुछ कुछ समझ में आ गया होगा बच्चों कि आपको किस तरीके से करना है। और यहाँ जो बॉक्स कॉर्नर है बच्चों, यहाँ थोड़ा डार्क कलर का यूज़ करना है, जो उनके बॉर्डर्स हैं, ठीक है। बीच में नहीं करना है, बल्कि किस में करना है, कॉर्नर्स पे यूज़ करना है डार्क कलर, ठीक। ज़ीरो नंबर के ब्रश से का उपयोग कीजिएगा जब आप यहाँ साइड में करते रहें। तो इस तरीके से बच्चों आप लोगों ने कलर करना सीख लिया इसका कि इसमें किस तरीके से शेडिंग हमें करनी है, समझ में आ गया होगा बच्चों आप लोगों को। अब ग्रीन कलर का भी देख लेते हैं कि इसमें कैसे भरना है हमें। तो ये है बच्चों इसका ग्रीन कलर, तो ये आप ये ग्रीन कलर यूज़ करिए, ठीक है। और इसी में ही, इसी ग्रीन कलर में वैसे तो इसका ग्रीन कलर और दिया हुआ है, वो भी देख लेते हैं। ये दो ग्रीन कलर इसमें दिए हुए हैं, ठीक। तो अब इसको खोल के देखने में पता चलेगा कलर कैसा इसका दिख रहा है। तो ये देखिए काफ़ी डार्क ग्रीन कलर है इसका, दिख रहा होगा आपको। इसका कलर जो है वो काफ़ी डार्क वाला ग्रीन कलर है, ठीक है। और जो कि बॉर्डर में हम कर सकते हैं। और बच्चों इसके बाद जो है वो एक हल्का ग्रीन कलर है, इसको भी देखते हैं ये कैसा है। तो ये देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ये, तो ये लाइट ग्रीन कलर है। तो इसको हम जो है अंदर भर सकते हैं और डार्क ग्रीन कलर से जो है वो बॉर्डर बना सकते हैं। समझ में आ रहा है ना बच्चों? तो चलिए आइए देखते हैं इसको भी कर। तो बच्चों ये ग्रीन कलर ले लिया इसमें, इसमें थोड़ा सा मैंने वाइट मिक्स किया हुआ है, ठीक है। और तो यहाँ पे इसकी, इसमें कलर कर देते हैं, ठीक। तो ये इसकी कली हो गई, यही वाइट मिक्स करते हुए बच्चों इसमें भी कर दे रहे हैं।
बाहर कलर ना निकले इसका विशेष ध्यान रखिएगा बच्चों। जीरो नंबर के ब्रश का इसके लिए प्रयोग करना है, ठीक। और इसमें भी बच्चों इसी तरीके से
पूरी किट है मेरे पास ये ये फेस शील्ड भी है लेकिन अभी थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा फिर। मेरे शील्ड है मास्क है थोड़ा सा पूरा दांतों की सुरक्षा के
ये, ठीक है। तो ये बच्चों हम लोगों ने किया। अब यहाँ पर देखिए इसमें कैसे कलर करना है। <clears throat> तो बच्चों जो बुक है हमारी पहले उसमें देख लेते कैसे किया गया है। तो इसमें बच्चों देखिए यहाँ पर कलर जो किया गया है वो डार्क कलर है बाहर की तरफ और यहाँ बीच में लाइट कलर है, यहाँ फिर डार्क है और यहाँ पर लाइट है। ऐसी इसी टाइप से इसमें भी किया गया है। तो हमें इसी टाइप से इन कलरों का यूज़ करना है, डार्क कलर और लाइट कलर का यूज़ करना है। तो चलिए करके देखते हैं बच्चों। सबसे पहले हम लाइट कलर जो है वो लाइट वाला ग्रीन जो है वो भर लेते हैं,
नहीं नहीं आई हूँ सॉरी हेलो कल की रात में अभी। जब खाना खा।
ठीक है। तो ये बच्चों यहाँ पे लाइट कलर का पहले हम यूज़ कर ले रहे हैं, ठीक, डार्क कलर का बाद में यूज़ करेंगे। तो ये हमने लाइट कलर से पूरा भर लिया है इसको। और यहाँ पर जो है जो डार्क वाला पार्ट है वो हम छोड़ देंगे। यहाँ पे भी लाइट कलर यूज़ किया गया है तो वो भी हम लाइट कलर से भर ले रहे हैं, ठीक, ये हो गया। अब इसके बाद बच्चों हमें इसमें, चूँकि इसमें ज़्यादा शेडिंग दी नहीं गई है तो आप इसमें भी थोड़ा बहुत चाहें तो कर सकते हैं कि जो थोड़ा डार्क सा है वो थोड़ा आउटर में डार्क चला दीजिए, ठीक है। उसी का जो कलर लिया आपने उसी का जब वाइट मिक्स किया ना तो बिना वाइट मिक्स वाला कलर का चला दीजिए और बीच में जो है वो थोड़ा सा वाइट। हाँ बच्चों एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि इसके लिए जो पानी है वो साफ़ लीजिएगा और अगर पानी में आपका कलर हो जा रहा है, गंदा हो जा रहा है, तो उसे जो है वो सही भी करते रहना, मतलब चेंज करते रहना आपको पानी। यहाँ पे थोड़ा हल्का सा वाइट से शेडिंग कर सकते हैं कि लगे कि हाँ थोड़ा शेडिंग किया हुआ है, हल्का सा वाइट जो है वो आप दे सकते हैं, ठीक। और बाहर ना निकले कलर, इसका विशेष ध्यान देना है, बार बार इसको बोला जा रहा है तो इसका मतलब है कि वो चीज़ आपको ध्यान देनी है कि आपको जो है वो कलर बाहर नहीं निकालना है। अब इसके बाद बच्चों डार्क ग्रीन कलर हमें यूज़ करना है जो कि बॉर्डर में किया गया है, तो उसके लिए हम डार्क ग्रीन ग्रीन कलर लेंगे।
ये दिख रहा होगा ना बच्चों, बॉर्डर कलर की जा रही है। इसका कलर, इसका ग्रीन कलर जो है वो थोड़ा अलग सा ग्रीन कलर है, तो इसी का प्रयोग करना है। ठीक है, तो ये डार्क ग्रीन कलर जो है वो बॉर्डर में करना है आपको। बहुत सावधानी से कलर भरना है आपको कि कलर जो है वो आपस में मिक्स ना हो और एक जैसा कलर आए। इसके लिए ज़ीरो नंबर के ब्रश का प्रयोग करना है। आपको बच्चों समझ में आ रहा होगा, दिख रहा होगा कि किस तरीके से इसमें इसका कलर आया है, डार्क कलर। ठीक है, और यही डार्क कलर बच्चों यहाँ पर भी आपको भरना है। तो ये बच्चों आपको ये बन गया है, लगभग लगभग कंप्लीट हो गया है। तो ये देखिए, ज़ीरो नंबर के ही ब्रश का प्रयोग करना है, बहुत सावधानी से करना है ताकि सही से आ पाए बच्चों। ठीक है, तो ये बच्चों आपको दिख रहा होगा शेडिंग किया हुआ। तो ये कमल का फूल जो है इस तरीके से आपने शेडिंग करना सीख लिया। चूँकि पिंक कलर हमारे पास होता नहीं है तो हमें रेड कलर और वाइट कलर को मिलाना है और फिर इसके बाद थोड़ा सा ज़्यादा उससे जो हमने कलर किया, बेस कलर किया है पिंक कलर, उससे थोड़ा सा डार्क लेकर के उसमें शेडिंग करनी है। वही काम बच्चों हमें इसमें भी किया गया है और इसमें भी थोड़ी शेडिंग की गई है ताकि हमारा ये खूबसूरत दिखाई दे। तो तो बच्चों आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से इसमें शेडिंग का काम हमें करना है। तो आप अपनी कॉपी में बच्चों जो शेष बचे हुए हैं वो आप बना लीजिएगा और उनमें कलर करके और मुझे दिखाइए कि किस तरीके से आप लोगों ने कलर किया हुआ है। ठीक है, ये देखिए, ये इसका कलर थोड़ा सा डिफरेंट आ रहा है, ये थोड़ा ग्रीन जो है दूसरा है, लेकिन ये भी अच्छा लग रहा है। तो आप जो है कलर करके अपनी कॉपी में बनाइए इनको। और शेप जो है आपको ये भी बनाना है, ये भी बनाना है और ये भी बनाना है और इनमें कलर करना है और इसकी प्रैक्टिस करना बच्चों। आज के लिए बच्चों बस इतना ही और मिलते हैं आगे जो है, इसके आगे जो हम पढ़ेंगे वो नेक्स्ट फूल के बारे में पढ़ेंगे और उन, उनकी पत्तियों के शेप के बारे में पढ़ेंगे, वो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे बच्चों। और आपको मेरा पढ़ाना पसंद आ रहा हो बच्चों तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर बच्चों आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आपको नए वीडियोज़ मिलते रहें। और साथ ही बच्चों अपने दूसरे बच्चों को भी शेयर भी कीजिए, यह एकदम फ्री है। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं कल की क्लास में।